ऑल राइट गाइस, आप सभी के लिए लेकर आ चुका हूं और एक मजेदार वीडियो जहां आपको बताएंगे best Bluetooth neckband to buy online. आप देख सकते हैं मेरे पास बहुत सारे अलग अलग ब्रांड के ब्लूटूथ नेक बैंड्स अवेलेबल हैं जो अलग अलग प्राइस में आते हैं। तो चाहे आपका बजट हो कम या फिर ज़्यादा, आपके बजट के हिसाब से कौन सा टी डब्ल्यू एस ईयरफोन रहेगा बेस्ट, जानने के लिए मेक श्योर वीडियो को अंत तक देखिएगा जरूर। नमस्कार दोस्तों, हम हैं आपके अपने अभिषेक भैया। अभिषेक गेमिंग की दुनिया में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए वीडियो को हम शुरुआत करते हैं लो बजट वाले ब्लूटूथ Neckband से, यानी कि best Bluetooth neckband under 1000 rupees से। तो इस बजट में हमारे पास दो Neckband है और जो दूसरे नंबर पे आता है वो है Redmi Sonic Bass Bluetooth neckband. अगर हम इसकी फीचर्स की बात करें तो इसका टोटल चार्जिंग टाइम है टू आवर्स और इस पर आपको 12 घंटे की बैटरी बैकअप मिल जाएगी। ब्लूटूथ 5.0 का सपोर्ट दिया हुआ है, I P X four water resistant का सपोर्ट दिया हुआ है, माइक्रो यूएसबी पोर्ट मिलता है आपको यहाँ पे। इसी के साथ साथ डुअल पेयरिंग मोड भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है, मतलब एक साथ दो डिवाइस में आप इसको पेयर कर पाओगे। Overall sound quality is good but bass मुझे उतना तगड़ा नहीं लगा। तो अगर आप एक बेस लवर है तो हो सकता है ये ब्लूटूथ Neckband आपको निराश करे। इसी के साथ साथ माइक का क्वालिटी भी ओवरऑल ठीक ठाक है। तो मैं आपको इतना कहूँगा भाई, अगर आपको बेस पसंद है राइट, तो अंडर 1000 अगर आप इसको इग्नोर करेंगे तो आपके लिए ये सही होगा। तो बेस्ट कौन सा होगा अंडर 1000? अरे भाई बताता हूँ रुको। बेस्ट है यहाँ पे boAt Rockerz 255 Pro bluetooth neckband. इसका एक्चुअल प्राइस है बारह सौ रुपये, बट बहुत सी बार ये ड्यूरिंग सेल हज़ार रुपये के नीचे आ जाते हैं और बहुत सी बार जब सेल ना हो तो भी आपको ये हज़ार रुपये के नीचे मिल जाते हैं। बिकॉज ऑफ that reason इसे मैंने इंक्लूड किया है अंडर वन थाउजेंड रुपीज़। अगर हम इसकी फीचर्स की बात करें तो उसका चार्जिंग टाइम है वन आवर और उसमें हमें तकरीबन दस घंटे की बैटरी बैकअप मिल जाएगी। क्विक चार्जिंग ये सपोर्ट करता है, मतलब बस 20 मिनट चार्ज कीजिए और अप टू 40 मिनट्स का प्लेबैक टाइम मिल जाएगा। ब्लूटूथ 5.0 का सपोर्ट दिया हुआ है, इसी के साथ साथ I P X five water resistant भी दिया हुआ है। डुअल पेयरिंग मोड के साथ में आता है, तो इस ब्लूटूथ Neckband को भी आप दो डिवाइस में at the same time connect कर पाओगे। टेन एम एम का ड्राइवर दिया हुआ है and sound quality is really amazing. अगर आप एक बेस लवर हैं तो डेफिनेटली ये ब्लूटूथ Neckband आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। मतलब मैं कह रहा हूँ आंख बंद करके आप इस Neckband को ले लो, हज़ार रुपये के आसपास आपको शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। ओवरऑल माइक की क्वालिटी भी ठीक ठाक है। बाय द वे गाइस, जो भी ब्लूटूथ Neckband आप सभी को मैं रेकमेंड कर रहा हूं, इन सभी का बेस्ट बाय लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ है, तो काइंडली चेक जरूर कीजिएगा। हमारे लिंक से लोगे तो भाई आपको बेस्ट प्राइस पे तो मिलेगी ही, साथ में हमारे चैनल को भी थोड़ी सी हेल्प हो जाएगी। अब चलिए बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट कैटेगरी की ओर, जहां आपको बताएंगे हम best Bluetooth neckband under 1500 rupees.
इस बजट पे मैं दो Neckband रिकमेंड करूंगा, दोनों ही बहुत ही बेहतरीन है। आप बस according to your requirement buy कर सकते हैं। तो जो Neckband में पहला रिकमेंड करूंगा वो है बोट रॉकर्स 255 Pro Plus। इसका सबसे मेन हाईलाइटिंग फीचर है वो है बस दो घंटा चार्ज कीजिए और 40 आवर्स का बैटरी बैकअप मिल जाता है। इस कैटेगरी में भाई जितने भी Neckband मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ किसी में भी 40 घंटा का बैटरी बैकअप नहीं मिलता, बट बोट ने कमाल ही कर दिया है। बैटरी बैकअप फर्स्ट प्रायोरिटी है, आंख बंद करके आप बोट रॉकर्स 255 Pro Plus ले सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों इसका अनदर हाईलाइटिंग फीचर है वो कि क्विक चार्ज, बस 10 मिनट चार्ज करके आप इसे अप टू 10 आवर्स तक यूज कर सकते हैं। ब्लूटूथ 5.0 का सपोर्ट मिलता है, I P X seven water resistant दिया हुआ है, 10 एम एम का ड्राइवर मिलता है, तो sound quality very good, bass भी बहुत ही तगड़ा आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। अगर आप एक बेस लवर हैं तो भी आप इस bluetooth Neckband को मिस नहीं कर सकते। इसके अलावा जो दूसरा ऑप्शन आपके पास है अंडर 1500 वो है डीजो वायरलेस Neckband. अगर हम इसकी फीचर्स की बात करें तो चार्जिंग टाइम में दो घंटे 17 आवर्स के बैटरी बैकअप मिल जाएगी। क्विक चार्ज ये भी सपोर्ट करता है, 10 मिनट चार्ज करेंगे तो मैक्स टू मैक्स आप दो घंटे तक आप म्यूजिक सुन पाओगे। I P X four water resistant का सपोर्ट मिलता है, ब्लूटूथ 5.0 दिया हुआ है, 11.2 एम एम का ड्राइवर मिलता है। हालांकि ड्राइवर साइज बोट से थोड़ा बेहतर है, बट फिर भी अगर आप बेस लवर है तो मैं कहूँगा बोट में आपको ज़्यादा बेहतर बेस देखने को मिल जाएगी। डीजो का साउंड भी बहुत ही बढ़िया है, आप मुझे गलत मत समझना, बट बेस अगर हम कंपैरिजन करें तो boAt is slightly better as compare to Dizo. But Dizo में कुछ हमें यूनिक फीचर्स देखने को मिलते हैं जो बोट में एब्सोल्युटली मिसिंग है। नंबर वन थिंग, इस पे हमें मैग्नेटिक ऑन ऑफ मिलता है। अगर आप बड्स को कनेक्ट कर दोगे तो बड्स ऑफ हो जाएंगे, डिस्कनेक्ट करोगे तो बड्स खुद ब खुद ऑन, मतलब आपका Neckband खुद ब खुद ऑन हो जाती है। ये चीज़ मुझे बहुत ही सही लगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे लो लेटेंसी मोड दिया हुआ है, तो अगर आप गेम खेलोगे तो डिले जो है काफ़ी कम हमें देखने को मिल जाएगी। एनवायरमेंटल नॉइस कैंसलेशन मिलता है। इसके अलावा आप इस bluetooth Neckband को Realme Link application से कस्टमाइजेशन भी कर पाओगे। तो ये सारे यूनिक फीचर्स अगर आप देखो देन डेफिनेटली आपको डीजो वायरलेस ही बेटर लगेगा। बट अगर आपका फर्स्ट प्रायोरिटी है battery backup and better bass तो आप बोट रॉकर्स 255 Pro Plus ही लीजिएगा। अब चलिए दोस्तों बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट कैटेगरी की ओर, जहां आपको बताएंगे हम best Bluetooth neckband under 2000 rupees. यहां पर भी हमारे पास दो Neckband है, एक है Oppo Enco M31 और एक है OnePlus Bullets Wireless Z। दोनों ही Neckband काफ़ी ज़बरदस्त है, बट आपको बाई करना है अकॉर्डिंग टू your requirement. तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं हम Oppo Enco M31 की। इसका टोटल चार्जिंग टाइम है वन आवर्स और आपको अप टू ट्वेल्व आवर्स की बैटरी बैकअप मिल जाएगी। क्विक चार्ज सपोर्ट करता है, 10 मिनट चार्ज कीजिए आप और अप टू थ्री आवर्स आप नॉन स्टॉप म्यूजिक सुन पाओगे। I P X five water resistant का सपोर्ट मिलता है, इसी के साथ साथ ब्लूटूथ 5.0 के साथ में जाता है। यूएसबी टाइप सी दिया हुआ है, that is really good things. इस बजट में तो यूएसबी टाइप सी होना ही चाहिए। साउंड क्वालिटी की बात करें तो भाई ये L DAC and hi-res audio support करता है। इसी के साथ साथ अलग से यहाँ पे बेस बूस्टेड मोड भी मिल जाता है जो इसकी साउंड क्वालिटी को अगेन नेक्स्ट लेवल पे पहुंचा देता है। अगर आप एक बेस लवर हैं तो भाई मैं कहूँगा आंख बंद करके आप Oppo Enco M31 लीजिए, आपको शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। This is really amazing Bluetooth neckband. Additional features की बात करें तो डुअल पेयरिंग मोड सपोर्ट करता है, इसी के साथ साथ मैग्नेटिक ऑन ऑफ भी मिलता है, मतलब बड्स को कनेक्ट करोगे तो ये ऑफ हो जाएगा, डिस्कनेक्ट करोगे तो ऑन हो जाएगा। तो ये फीचर मुझे काफ़ी सही लगता है। और जो दूसरा Neckband है अंडर टू थाउजेंड रुपीज़ वो है OnePlus Bullets wireless Z। इसका एक बेस एडिशन आता है, अगर आप बेस लवर है तो उसको भी बाई कर सकते हैं। ओवरऑल अगर हम इसकी फीचर्स की बात करें तो इस Neckband का टोटल चार्जिंग टाइम है वन आवर और आपको इस पर ट्वेंटी आवर्स का बैटरी बैकअप मिल जाएगा। But the most highlighting feature is quick charge. 10 minute charge कीजिए और आप टू टेन आवर्स इसको यूज़ कर पाओगे। ये फीचर मुझे सच में बहुत ही कमाल का लगा। I P I fifty five की रेटिंग मिल जाएगी, तो water proof and dust proof भी है और ब्लूटूथ 5.0 का सपोर्ट दिया हुआ है। Sound quality is again very very good, but अगर हम बेस कंपेयर करें तो ओप्पो में हमें बेटर बेस मिलता है as compare to OnePlus neckband. इसका खास बात यह है भाई यहाँ पे लो लेटेंसी मोड मिलता है, मतलब अगर आप गेम खेलते हो तो जो साउंड के बीच में डिले होते हैं वो काफ़ी कम हो जाती है और गेम खेलने में वेरी स्मूथ एक्सपीरियंस हमें देखने को मिलती है। डुअल पेयरिंग मोड ये भी सपोर्ट करता है और ये bluetooth Neckband भी हमें मैग्नेटिक लॉक सपोर्ट के साथ में आ जाती है। तो ये Neckband भी आपके लिए one of the best option होगा। तो दोनों ही Neckband में से अगर 2000 में किसी एक को लेना है तो मैं अगर अपना फाइनल कंक्लूजन की बात करूं, if your first priority is battery backup और आप गेम ज़्यादा खेलते हैं यूजिंग Neckband, तो डेफिनेटली आप OnePlus Bullets wireless Z लीजिए, this is the best option for you. इसी के साथ साथ अगर आप एक बेस लवर हैं और अगर आपको एक स्टाइलिश Neckband चाहिए तो आप Oppo Enco M31 के साथ में जा सकते हैं। सो गाइस बस यही था आज की इस वीडियो में। जो भी bluetooth Neckband हमने आपको रेकमेंड किए हैं इन सभी का बेस्ट बाय लिंक डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ है, तो कृपया करके लेना ही है तो वहीं से ले लेना, आपको तो बेस्ट प्राइस पे मिलेगी ही, साथ में हमारे लिंक से लोगे तो थोड़ा सपोर्ट हमारे चैनल को भी हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा, तो मेक श्योर वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल वीडियो पहली बार देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and also hit the bell icon. Thanks for watching.